इस वीडियो में मैं आपको नमबर सिस्टम के सीरीज के कुछ कोस्टन को बताऊंगा जो की एससी के एक्जाम की दस्टित बहुती इंपोर्टेंट है तो चलिए दोस्तों हम लोग सुरू करते हैं पहले कोस्टन की और सीरीज किसे कहते हैं जैसे की एक से अनंत तक की जो या एक से दस तक की जो संक्या होती है वो हमारी सीरीज कहलाती है जैसे एक से फिर प्लस टू प्लस त्री इसकल टू सो आन जो होती है वो हमारी सीरीज कहलाती है जैसे कि पहला हमारा question दिया 1 by 1 into 3 plus 1 by 3 into 5 plus 1 by 5 into 7 plus is equal to 1 by plus 1 by 279 into 281 यह हमारी series हो गई तो इसको solve करने का बहुती आसान तरीका मैं बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इसको solve करने का बहुती आसान तरीका है दोस्तों तो सबसे पहले आप यह देखिए कि 1 into 3 में कितने का अंतर है 2 का अंतर 3 into 5 में 5 में से 3 गटाएंगे तो कितना आएगा अंतर 2 और 7 में से 5 में गटाएंगे तो 2 का अंतर तो इसमें बराबर ले निसान लगाएंगे तो जो अंतर आएग उसको एकवटे 2 करदेंगे दो कांतर है तो एकवटे 2 कर दिया फिर अगले में हम लोग एक बड़ा कोस्टक बनाएंगे आगे वाली हम लोग 2 संख्या हैं देखेंगे यह कितने कितने मतलब कितना कितने जादा तो यह बराबर ही है तो इसको 1 by 1 ही करेंगे फिर माइनस और जो लास्ट वाली जो संख्या है 281 इससे हम लोग घटा देंगे माइनस 1 by 281 बहुत ही सिंपल है तरीका जो आपको समझ में आया होगा क्योंकि यह बटे में इसलिए बटे में इसको मैंने बहार में अंस दोनों समान है इसलिए हमने बहारा हो हर दोनों समान रखा माइनस कर दिया अब इसको सॉल्व कर लो दोस्तों 1 by 2 आओ लगुदम कितना आएगा 281 यह 281 माइनस बन इसको ल्टू 1 by 2 इंटू 280 बटे 281 अब यह 2 से काट देंगे हम लो आएगा 2 एकम दो दो चको आट जीरो फिर 140 बटे 281 यह हमारा अंसर हो गया आई हो आपको यह कोसें समझ में आया हो का अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें तो चलिए हम लोग दोस्तों अगले कोसें को चलते हैं जो की इंपोर्टेंट है बहुत हमारा अगला कोसान है 1 by 2 plus 1 by 6 plus 1 by 12 plus 1 by 20 plus 1 by 132 तो इसको हम लोग पहले into में कनलबर्ट करेंगे बन बटे 1 into 2 plus 1 by 2 into 3 plus 1 by 3 into 4 तो 3 Q12 यह 12 हमँगया इसको ऐसे भी लिलिख सकते हैं हमलो तो इसमें नहीं पड़ गड़ागे प्र यह कोस्टक लगाएंगे तीर आगे वाली संख्या हैं यह देखो बरावन है इसलिए 1 by 1 कर दिया इसको अगर यह 1 by 2 होता है तो इसको 1 by 2 कर देते है फिर माइनस घटाएंगे लास्ट वाली संख्या देख लो 1 by 12 1 by 12 से एक घटा देंगे फिर आया हमारा 12 भी लगुतम हो गया फिर 12 माइनस 5 इसकल टू 11 बटे 12 यह हमारा आंसर हो गया और आपको यह कोस्टन समझ में आया होगा अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेर चनल को सब्सक्राब कर ले और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे अगले वीडियो में कुछ हो ट्रिक लेकर आँगा जो की बहुत इंपोर्टेंट होगी तो चलिए हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्तों इससे पहले आपसे अलविजा लेता हूँ